नमस्ते साथियों आज मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ कहानिया है कि भेडों के जुन्ड में एक नेता जी पहुंचे उन्होंने भेडों से सहयोग मांगते हुए वादा किया कि सब को ठंड से बचने के लिए श्राल दी जाएगी भेड़े प्रसन्न हो गई तालिया बजा कर सुक्रिया दा किया गया नेता जी चले गए तबी एक बुजर्ग भेड़े प्रसन्न चित सभी भेडों से पूचा कि भेड़ों यह तो बताओ कि जो साल नेता जी देने वाले हैं उसके निर्मार के लिए जो उन अथवा खाल लग करेंगे लाखों लोगों ने अपने प्राणों की आहुति दे दी ताकि हमारा देश स्वतंत्रों सम्रिद्धों और फिर से सोने की चुणिया कहलाने का हग प्राप्त कर सकें लेकिन ऐसा हो कहा रहा है जिन सियासी दलों के हाथ में देश की बागडोर रही है या है क्या वे प्रचार खंड में बिधान सभा क्याम चुनाओं होने वाले हैं चुनाओं प्रचार चर्मोत कर्ष पर हैं सभी सियासी दल और उनके नेता मतदाताओं को अपनी और आकर्षित करने के लिए हर वहत कंडे अपना रहे हैं जो उन्हें सत्ता सुंदरी से प्रणय निवेदन का उसर प्रदान कर सके राष्ट्रिय दल हों अथ्व छेत्रिय दल सबने दिल खोल कर मतदाताओं को सौगात देने का प्रलोभन दिया है वह इस पर अमल कितना कर पाएंगे यहां तो समय बताएगा लेकिन इन पाइटियों का पहले किया गया वादा कितना पूरा किया गया है यहां तो सबको याद ही है ना? राजनीता और राजनेता इससे भली भादी परचित भी है कि उनके ललो चपो में सभी मतदाता फंसने वाले नहीं हैं। वे जानते हैं कि जो वादे किये जा रहे हैं उन्हें पूर्ण करना बहुत कठीन है और यद पूरे कर भी लिये जात कर हमारे ही मुह में गुसेड़ने वाले चतुर सुजान राजनेता अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में कुछ को तो रजामंद करी लेते हैं वाया जानते हैं कि जितने भी उनके प्रलोभन रूपी ब्या मुह में फसेंगे उतने से तो इनका काम हो ही जाएगा यानि सत्ता की प्राप्ती हो जाएगी प्रलोभन के साथ साथ राजनेता और भी बहुत कुछ कह रहे हैं जो हमारी एक्ता और सामाजिक समरस्ता को बरबात करने के लिए परयाप्त है अब कांग्रेस के राश्टी अध्यक्ष खडगे जी के ही बयान को ले लीजिए उन्होंने कहा है कि एक होकर सुरक्षित होना है तो मनुश्मृति जलाना होगा है खडगे जी मनुश्मृति जलाने की बात थो ऐसे कह रहे है था किसी गलाख दर्जे के लेखक द्वारा लिखा गया उपण्यास हो जिसकी वह चर्शा कर रहे हैं परहे घुप Basley को ब्रोगे कांग्रेसे परड जैसा क्रित्य होगा आपस में विद्वेश फैलेगा और इसकाल आप कांग्रेश को नहीं बलकि उन दलों को मिलेगा जो धर्म का सहारा सियासत के लिए लिया करते हैं भाजपानेता भी कुछ कहने से परहेज नहीं कर रहे हैं प्रदान मंत्री जिस्वयम कहते हैं कि मुक्ति मुर्चा और कांग्रेश सरकार ने बढ़ावा दिया है यदि हमें अपनी बेटियों को बचाना है तो भाजपा को जीताना होगा प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी यह कहकर पहार करते हैं कि जो लोग देश को टुकड़ों में बाटना चाहते उन्हें रोकना होग क्या है ये सब सिर्फ कुरसी के लिए किसी भी हद तक जाना कोई हमारे यहां के राजनेताओं से पूछे खरगे जी आप में और आपकी पार्टी में हिम्मत है तो कहिए मत बलकि मनुस्मर्टी को आपकी नजर में जो कुछ गलत है या समसामाइक नहीं है उस हिस्से को पढ करता दिया और आप चड़ बैठे रांसन पानी लेकर पहले पढ़िए फिर उस पर जानकार लोगों से चर्चा कीजिए उसके बाद यदि लगता है कि सचमुच में हगलत है तब भी रोत कीजिए प्रदानमंती नरेंद मोधी जी भी जो कुछ कह रहे हैं वह अबिसुत करकाने के लिए कोई कारगर कदम उठा रही है मुझे तो ऐसा नहीं लगता चाटिसगर में आज दिन यह खबर आम होती है कि अमुक शहर में धर्मांतरन का खेल चल रहा था वहां हिंदूबादी संगटनों ने जाकर विरोध जताया पुलिस पहुंची मुकदमा धर्ज कर हैं है मेरे लोग तंदर के पहरूँ विचार कीजिए कि आप जो कुछ कर या कह रहे हैं उससे क्या हमारे देश का भला होने वाला है मैं तो छोटे मुझे बड़ी बात कहूंगा कि अपना अत्वा अपनी पार्टी का नहीं बलकि देश के भौश्य की चिंता कीजिए साल द प्रियास करना होगा जाइन